हेलो व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि Facebook profile पे star goal कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपके पास एक Facebook page है और उस पे आप star goal क्रिएट करना चाहते हैं, उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड की है, जाके आप हमारी चैनल पे उसको चेकआउट कर सकते हैं। Facebook profile पे कैसे star goal क्रिएट करते हैं वो सब जानने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें। star goal क्रिएट करने से पहले हमें यह पता होना चाहिए star goal होता क्या है। आप में से जिन भी व्यूअर्स के Facebook page पे या Facebook profile पे स्टार मोनेटाइजेशन टूल एनेबल है, आपको पता होगा कि आपकी वीडियोस पे, आपकी रील्स पे आपकी ऑडियंस आपको स्टार सेंड करते हैं और इन स्टार्स का कोई लिमिट नहीं होता है। इतने स्टार्स आपकी ऑडियंस आपको सेंड करना चाहेंगे वो सेंड कर सकते हैं। और आपकी तरफ से भी अगर एक टारगेट रखा जाए, अपने ऑडियंस को आप बता सकते हैं मेरे प्रोफाइल पे मुझे इतने स्टार्स चाहिए, आप एक टारगेट उनके लिए सेट करेंगे। फॉर एग्जांपल आप थाउजेंड स्टार्स का टारगेट सेट करेंगे या टेन थाउजेंड या लाख स्टार्स का आप टारगेट सेट करेंगे, उसी को हम star goal कहते हैं। स्टार मोनेटाइजेशन टूल एनेबल करने के बाद आपके ऑडियंस आपको स्टार्स तो सेंड करते हैं, लेकिन जो ही आप star goal क्रिएट करेंगे उसके बाद आपके ऑडियंस आपको ज्यादा से ज्यादा स्टार सेंड करेंगे, क्योंकि star goal जो ही आप क्रिएट करते हैं आपकी ऑडियंस को एक मैसेज आती है, भी आपकी वीडियो उनकी स्क्रीन पे जाएगा, उनकी स्क्रीन पे एक मैसेज डिस्प्ले होगी, जो मैसेज आपने डाली होगी star goal में, और उस मैसेज की वजह से आपकी जो ऑडियंस है वो मोटिवेट होगी आपको ज्यादा से ज्यादा स्टार सेंड करने के लिए। तो आप सीखेंगे कैसे star goal क्रिएट करते हैं।
star goal क्रिएट करने के लिए आपको अपने Facebook profile में जाना होगा और यहाँ जो तीन लकीर है इन पे क्लिक करना होगा और यहाँ अपने अकाउंट में आप चले जाएंगे। और यहाँ अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ व्यू टूल्स का ऑप्शन मुझे मिल रहा है, लेकिन अगर आपने अपने प्रोफाइल को अभी Professional mode में स्विच नहीं किया है तो आपको बिल्कुल भी ये व्यू टूल्स का ऑप्शन नहीं मिलेगा और आपके प्रोफाइल पे स्टार्स का गोल क्रिएट नहीं हो सकता है। सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल को Professional mode में स्विच करना होगा और वो हम कैसे करते हैं अगर आपको नहीं पता तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, इस तरह का थंबनेल उस वीडियो पे है, वो चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहां से व्यू टूल्स पे जब क्लिक करेंगे, व्यू टूल्स पे क्लिक करने के बाद नीचे यहां हमें मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिलता है और मोनेटाइजेशन पे क्लिक करना है। मोनेटाइजेशन पे क्लिक करने के बाद यहां स्टार्स का ऑप्शन हमें मिल रहा है, स्टार्स पे हम क्लिक करेंगे। और अगर आपके प्रोफाइल पे स्टार्स अभी एनेबल नहीं है, अपनी प्रोफाइल पे स्टार्स हम एनेबल कैसे करते हैं उसकी वीडियो भी ऑलरेडी मैंने अपलोड की है, जाके उसको भी आप चेक कर सकते हैं। इस तरह का थंबनेल उस पर रहेगा।
अब star goal क्रिएट करने के लिए इस पेज पे जाने के बाद थोड़ा सा ऊपर आपको स्क्रॉल करना होगा और यहाँ नीचे star goal आपको मिलेगा और नीचे tell your viewers how many stars you will need to reach a specific goal. तो इस पे जब हम क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे हमें गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ नीचे हमें क्रिएट गोल का ऑप्शन मिल रहा है। क्रिएट गोल पे हम जो ही क्लिक करेंगे, क्रिएट गोल पे क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने होगा और ऊपर जो गोल आप क्रिएट करने जा रहे हो उसका आपको टाइटल रखना होगा। गोल टाइटल मैंने यहाँ डाल दिया, आप अपने हिसाब से कुछ और भी इसमें लिख सकते हो। और नीचे गोल डिटेल्स ये ऑप्शनल है, अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, अगर नहीं लिखना चाहते ऐसे भी छोड़ सकते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं छोटी सी मैसेज मैंने यहाँ गोल डिटेल्स में डाल दी, dear viewers help me to reach my stars goal. इसके बाद नीचे गोल टाइप यहाँ पे आपको चूज करना होगा, profile level goal, video level goal, ये दो टाइप के गोल्स यहाँ पे होते हैं, आप अपने हिसाब से चूज करें। अगर आप चाहते हैं कि जो भी स्टार्स आपको अपनी प्रोफाइल पे रिसीव होंगे वो सारे आपके गोल में काउंट हो जाए, चाहे वो आपकी रील्स पे मिले, चाहे आपके वीडियोस पे मिले, चाहे आपके लाइव वीडियोस पे मिले, तो आपको पहला वाला सिलेक्ट करना होगा, प्रोफाइल लेवल गोल। इसमें क्या होगा, जो भी स्टार्स आपको रिसीव होंगे वो आपके star goal में काउंट होंगे। या अगर आप एक स्पेसिफिक वीडियो के लिए star goal क्रिएट करना चाहते हैं, नीचे वीडियो लेवल गोल भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं एक वीडियो के लिए। इसमें जो स्टार्स उस वीडियो में, जिस वीडियो के लिए ये गोल आप क्रिएट करोगे उस पे जितने भी स्टार्स मिलेंगे वो उस पे काउंट होंगे, और उस वीडियो के बगैर प्रोफाइल पे जितने भी स्टार्स आपको रिसीव होंगे वो उस star goal में नहीं काउंट होंगे। अब ये अपने हिसाब से आप डिसाइड करेंगे आपको प्रोफाइल लेवल गोल रखना है या वीडियो लेवल गोल। तो मैं यहाँ प्रोफाइल लेवल गोल ही रखता हूँ। गोल टाइप सेट करने के बाद गोल अमाउंट आपको यहाँ पे आप फिक्स करना होगा, जो मैंने आपको पहले ही बताया, आप 100 स्टार्स भी रख सकते हैं, 500 भी, 1000 भी, 10,000 भी, जो भी आप रखना चाहते हैं। यहाँ ये भी बताया जा रहा है जो भी प्रोग्रेस इस गोल में रहेगी, कितना गोल आप रीच कर चुके हैं, कितना परसेंट आप पहुंच चुके हैं अपने गोल में, वो तो प्रोग्रेस हर कोई देख सकता है, लेकिन अर्निंग इस गोल से कितनी हुई है वो खाली आप ही देख सकते हैं। नीचे अब यहाँ आपको गोल अमाउंट डालना होगा, तो मैं अपने हिसाब से अभी इस प्रोफाइल पे उतना रीच नहीं है, मैं खाली 1000 रखता हूं और यहाँ पब्लिश का ऑप्शन मुझे मिल रहा है और पब्लिश पे मैं क्लिक करूंगा। और जो ही मैंने पब्लिश पे क्लिक किया और इस तरह का मेरा जो गोल है वो क्रिएट हो गया। हाँ, ये स्क्रीनशॉट आपको दिख रहा होगा, ये जो मैंने वीडियो अपलोड की है कि Facebook पेज पे कैसे star goal क्रिएट करते हैं, उसी पे मुझे मिला था। मिनिमम कितने star goal रख सकते हैं हम, क्या फाइव थाउजेंड से कम नहीं रख सकते? ये एक कमेंट मुझे मिला था, क्या फाइव थाउजेंड से कम हम नहीं रख सकते star goal में टारगेट? तो बिल्कुल रख सकते हैं, जितना आपकी मर्जी है उतना ही आप रख सकते हैं, इसमें कोई लिमिट नहीं है। फेसबुक की तरफ से कोई भी गाइडलाइन इसके लिए सेट नहीं की गई है कितना आप रखें star goal में, क्या अमाउंट दे, ये आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। जिस तरह से मैंने थाउजेंड रखा, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं।
और टाइटल के साथ साथ जो मैंने अभी आपको बताया, नीचे जो डिस्क्रिप्शन आ रही थी जो ऑप्शनल थी, वहां पे अगर आप कुछ लिखोगे वो भी यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। Dear viewers help me to reach my star goal, ये मैसेज भी आप ज़रूर डालें। आप वो ऑप्शनल ज़रूर है लेकिन वहाँ पे कोई ना कोई मैसेज आपको डालनी होगी और ये मैसेज भी आपके व्यूअर्स तक पहुँचेगी। इस मैसेज से भी वो थोड़ा सा मोटिवेट हो सकते हैं।
व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने सीखा कि Facebook profile पे star goal कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपको आज की ये वीडियो किसी भी रीजन से पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है वो कमेंट में जरूर बताएं। और आखिर पे और एक रिक्वेस्ट रहेगी तमाम व्यूअर्स से जिन्होंने हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें।